अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। हाँ जी, तो मुझे आप लोगों के बहुत सारे जो है वो मैसेजेस आते हैं कि आप अपना घर बहुत साफ़ रखती हैं, तो हमें भी बताएं, हमारे बच्चे बहुत छोटे-छोटे हैं, हमसे वो काम नहीं होते और हर रोज़ डीप क्लीनिंग भी नहीं होती, तो घर को संभालने और समेटने का जो है ना वो तरीका बता दें। तो आज मैं आप लोगों के साथ वन मिनट रूल करूँगी कि वन मिनट की जो रूल है ना, उससे आप अपने घर को किस तरह से साफ़ सुथरा, टाइडी और कहते हैं सिमटा हुआ और नीट एंड क्लीन रख सकते हैं। और इसका इसके लिए मैंने पहले भी एक शेयर की थी वीडियो, उसमें टू मिनट्स वाले रूल्स थे, बट वो थोड़े से लंबे काम थे। तो ये बिल्कुल छोटे छोटे से काम है जिसको आप लोग अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करने के बाद बिलीव मी आपकी ज़िंदगी बड़ी सुख में आ जाएगी। So let's get started. Rule number one is tidy your dressing table after use. देखिए, जैसे ही सुबह होती है, सब मेरे घर में मेरे बच्चे, मेरे हस्बैंड, सबको जल्दी पड़ी हुई होती है क्योंकि सबने जाना होता है अपने अपनी जगहों पे, कामों पे, स्कूल पे, कॉलेज पे। तो होता क्या है कि जैसे ही ड्रेसिंग टेबल आप देख सकते हैं बिखरा हुआ होता है, और सुबह ये काम करती हूँ मैं कि जैसे ही मुँह हाथ धो लेती हूँ, मैं अपने बाल कंघी करती हूँ और एक अच्छी लिपस्टिक ज़रूर लगाती हूँ। बट उसके साथ साथ मैं ये काम करती हूँ कि मैं अपने ड्रेसिंग टेबल को समेटती जाती हूँ, क्योंकि देखिए ब्रश यहाँ वहाँ फैले हुए होते हैं और ये नहीं होता कि मैं हर वक्त हर एक बोलती रहूँ कि इसको संभाल के रखो। सब you know सुबह के टाइम पे सबको जल्दी होती है। तो एक काम करें कि जैसे ही आप अपने ड्रेसिंग टेबल पे आएँ, सुबह एक अच्छी सी लिपस्टिक लगा लिया करें, एक परफ्यूम लगा लिया करें और उसके बाद अपना जो ये ड्रेसिंग टेबल है उसको टाइडी कर दिया करें। अगर हस्बैंड ने यहाँ वहाँ परफ्यूम रख दिया है, बच्चों ने ब्रश यहाँ वहाँ रख दिया है, उनके कमरे में भी है, लेकिन मेरे बच्चे मेरा ड्रेसिंग टेबल ज़रूर आके यूज़ करते हैं। तो सिंपल क्या करना है आपने, कुछ भी ऐसा नहीं करना कि आपने अपने ड्रेसिंग टेबल को देखें, हाँ ये चीज़ थोड़ी टेढ़ी हो गई है, उसको उसकी जगह पे रख दें। बिलीव मी, बिल्कुल इसमें टाइम नहीं लगता, hardly hardly it takes one minute to do. हाँ जी, तो rule number two is designate a drop zone. होता क्या है कि जब हम बाहर से वापस आते हैं तो चाबी कहीं रख देते हैं, ये मेरे हस्बैंड की आदत है, बट अभी मैंने उनके लिए एक जगह डेजिग्नेटेड कर दी है कि आपने चाबियां, घर की चाबी हो, गाड़ी की चाबी हो, किसी भी चीज़ की चाबी हो, उसको यहाँ रखना है। कंसोल है मेरे दरवाजे के साथ है, आपको पता होगा, आपने इसका डेकोरेशन भी देखी हुई थी। तो वहाँ पर ये एक प्याला मैंने रख दिया, कोई भी चीज़ रख दें और उसके अंदर जो है ना चाबियाँ रखें ताकि टाइमली आपको वो चाबी दोबारा मिल सके, अदरवाइज़ चाबियाँ जो है ना वो यहाँ वहाँ पड़ी हुई गुम हो जाती हैं।
Rule number three is reset your work place. देखिए, I am a YouTuber, मैं कंप्यूटर पे काम करती हूँ, मेरे हस्बैंड हैं वो भी कंप्यूटर पे काम करते हैं, बहुत से लोग कंप्यूटर यूज़ करते हैं। अ, चाहे वो कोई भी आपका काम का एरिया हो, चाहे वो किचन हो, चाहे वो वर्क प्लेस हो जहाँ पर आप कंप्यूटर पे काम करते हैं, जैसे ही आपको फील हो जैसे आपका काम ख़त्म हो गया है ना, तो उसको चाहे वो किचन हो, इवन आप कटिंग कर रहे हैं ना, आपने देख लिया कटिंग हो गई, कटिंग बोर्ड को ले जाके धो लें, that is your work space या वर्क स्टेशन। मेरा वर्क स्टेशन जो है वो मेरा कंप्यूटर टेबल है जहाँ पर मैं बैठ के अपना सारा सारा एडिटिंग का काम करती हूँ, सारा वॉइस ओवर का काम करती हूँ, ईच एंड एवरीथिंग। जब मेरा काम फिनिश हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, simple thing what I do कि मैं अपने डेस्क जो होता है जहाँ पर मैं अपने सारे काम करती हूँ उसको मैं समेटना शुरू कर देती हूँ। सारी मेरी डायरीज, उसमें एक डायरी पे मेरा मंथ का सारा लिखा हुआ होता है, एक में मैं अपना सारा डेली स्केड्यूल बनाती हूँ और एक में मैं अपने सारे पॉइंट्स राइट डाउन करती हूँ। तो उन सब डायरीज यहाँ वहाँ बिखर जाती हैं जब मैं काम कर रही होती हूँ, तो उन सब डायरीज को, उन सारी किताबों को मैं एक तरफ करके रख देती हूँ, अपने कंप्यूटर को आगे करके रख देती हूँ एंड अपने जो वर्क स्टेशन है उसको मैं नीट एंड क्लीन कर देती हूँ, इसलिए ताकि अभी अगर मैं इसको इसी तरह छोड़ दूंगी तो मेरा काम आगे बहुत बढ़ना शुरू हो जाएगा। ये रूल इतना काम का है कि आपका वर्क स्टेशन कोई भी हो वो बिल्कुल साफ सुथरा हो जाता है within a minute. Rule number four is don't leave clothes on bed, sofa और चेयर्स। होता क्या है, कपड़े चेंज किए तो वो ये हर घर की कहानी है, <laughs> कपड़े लिए और इधर उधर फेंक दिए, ये सारे घर में होता है। और देखिए, अगर औरत ही अपना घर नहीं समेटेगी ना तो आप किसी को हर वक्त ये नहीं बोल सकते ये उठा के इधर रखें, ये उठा के इधर रखें। मैं क्या करती हूँ, जैसे ही मैं कमरे में आती हूँ मैं देखती हूँ अच्छा जी ये बिखरा हुआ है, फ़ौरन फ़ौरन कपड़े उठाए, लॉन्ड्री बैग के अंदर डाले एंड अगर वो बहुत ज़्यादा हो गए तो मैं उसको वॉश कर लेती हूँ। तो never leave clothes on floor और बेड और ऑन सोफ़ा। ट्राई करें इस तरह से, आप हार्डली एक मिनट से भी कम टाइम लगता है और आपका घर बिल्कुल साफ सुथरा हो जाता है। Next is decant kitchen items. उसमें कुछ भी हो सकता है, आपकी सब्जियां हो सकती हैं, आपकी दालें हो सकती हैं, आपके मसाले हो सकते हैं। आप जैसे ही देखती हैं कि वो मसाले का डब्बा खाली हो गया है, या आप सब्ज़ी मंडी गई हैं, आप अपने लिए सब्जियां लेकर आई हैं, या आप दालें लेकर आई हैं और आपको hardly it will take a minute, आप जल्दी जल्दी से उन सारी चीज़ों को, उन वो जो कहते हैं ना जिन टोकरियों में आपने डालना होता है या जिन बॉक्सेस में आपने डालना होता है, उसको उसके अंदर फ़ौरन फ़ौरन डाल दिया करें। हार्डली इसमें एक मिनट से भी कम का टाइम लगेगा और आपका जो किचन है ना वो भरा हुआ नहीं लगेगा। सब्ज़ी आई उसको फ़ौरन फ़ौरन जगह पे रख दिया, दालें आई उनको फ़ौरन उनके डब्बों में खाली कर दिया। हाँ, अगर आपको ऐसा फील होता है कि इस डब्बे में अभी पुरानी दाल पड़ी हुई है, उसको अपनी पेंट्री में दाल को जो नई आई है उसको साइड पे करके रख दें। पहले तो इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में दालें मत लेकर आया करें क्योंकि उनको कीड़ा लग जाता है, ये मेरा एक्सपीरियंस है। तो अब मैं उतनी ही चीज़ लेकर आती हूँ जितनी मुझे ज़रूरत होती है, लेकिन मैं कोशिश ये करती हूँ कि जैसी चीज़ आ गई उसको उसी वक्त उसी वक्त उसको उसकी टोकरियों में खाली किया और उसी वक्त उसको उसकी जगह पे रख दिया।
Sixth rule is the best, donation box. मेरे पास जो है ना एक टोकरी है जिसको मैंने अपने घर में एज अ डोनेशन बॉक्स के तौर पे रखा हुआ है। उसमें होता क्या है कि मैं डे, डे क्या ना एक आध अलमारी, एक आध ड्रॉर उसको साफ़ ज़रूर करती हूँ। तो मैं जो देखती हूँ कि ये कपड़े जैसे तलाल के कपड़े हैं, ये उसके पिछले साल के विंटर के कपड़े हैं और ये अब उसको नहीं आएंगे बिकॉज़ वो बहुत टॉल हो गया है, तो अब मैं क्या करती हूँ कि मैं उस डोनेशन बॉक्स में या बास्केट में डालना शुरू कर देती हूँ। हेयर बैंड है, कोई भी चीज़ है आपको फ़ील हो रहा है कि मैं नहीं यूज़ कर रही, दिन का ना मैं कोशिश करती हूँ कि तीन चार चीज़ें जो कि मुझे लगता है कि बहुत फालतू हैं और इसको हमने काफ़ी अरसे से नहीं यूज़ किया हुआ, उसको मैं निकाल निकाल के डोनेशन बॉक्स में डालती हूँ और किसी हेल्पर को जो मेरे घर में आती है या मुझे फ़ील होता है कि मैं किसी और को भी दे सकती हूँ तो मैं इसको डोनेट कर देती हूँ। मेरे घर में एक्स्ट्रा क्लटर नहीं होता। Seventh rule is empty the trash bins. होता क्या है कि डस्टबिन्स हर कमरों में होते हैं, आप लोगों के कमरों में भी होंगे, मेरे भी कमरों में होते हैं, तो मैं थोड़ा सा अंदर करके जो जगह स्पॉट नज़र नहीं आती उधर रखती हूँ, तो वो भरते जाते हैं। वो जैसे ही मुझे फील होता है कि ये भर गया है और अब इसके बाद अभी जगह कुछ होगी भी ना, तो मैं उसको फ़ौरन से खाली कर देती हूँ। उसको शॉपर लिया, बंद किया, किचन के बड़े बिन में डाल दिया और एक दूसरा थैला या जो भी होता है मेरे पास, जो घर में एक्स्ट्रा थैले पड़े हुए होते हैं उनको मैं उसके अंदर लगा देती हूँ, इसलिए ताकि ऐसा ना हो कि बच्चे चीज़ फेंके तो वो बाहर निकल आए। It doesn't look good. बस कोशिश किया करें कि जैसे ही आपका जो ट्रैश बिन है वो भर जाता है उसको फ़ौरन फ़ौरन एक मिनट लगता है उसको खाली कर दिया करें। Eighth rule is grocery bags back to the space. मेरे घर में ग्रॉसरी अभी मैं करके आई थी, आपको याद होगा, तो मैं ग्रॉसरी जैसे ही लेकर आती हूँ, वो जब खाली कर देती हूँ मैं बैग्स को, फ़ौरन से मैं उन बैग्स को तय कर देती हूँ और तय कर लेने के बाद इस तरह मत रखें जिस तरह से ये पड़े हुए, तय कर लें। तय करने से होता क्या है कि ये जगह ज़्यादा नहीं घेरते और जैसे ही तय हो जाते हैं मैं अपने दरवाजे के साथ रख लेती हूँ। जैसे हम कहीं शाम को कहीं निकलते हैं मैं इनको ले जाके गाड़ी के अंदर वापस रख देती हूँ। क्यों? क्योंकि ये एक तो रीयूज़ हो जाते हैं। इसको मैंने आप लोगों के साथ शेयर भी किया था कि आप जैसे भी कहीं भी जा रहे हो तो आपके पास जो है ना इस तरह के बैग्स होने चाहिए, क्योंकि ये एक बैग हंड्रेड का, सिक्सटी का, एटी का आता है और हर बार आप इसको नया ख़रीद के नहीं लेकर आते। बट समटाइम्स ये होता है उधर पहुँच के याद आता है तो बैग तो घर में रह गया। बट ये रूल अपना लें कि इनको जैसे ही वापस आए, ख़त्म हुए, मीन्स काम ख़त्म हो, इनको वापस गाड़ी में ले जाके आपने रख देना है ताकि आपको नए बैग्स ना ख़रीदने पड़े। Next rule is write it down. Write it down क्यों? क्योंकि मैं आ, कुछ काम तो ये एक मिनट वाले मैं आपको बता रही हूँ कि ना राइट इट डाउन एक मिनट लगता है लिखने में, बट ये क्या चीज़ है राइट इट डाउन? बहुत से काम ऐसे होते हैं जो बड़े बड़े होते हैं और नेक्स्ट वीक आपने करने होते हैं और प्लान करना होता है, टू डू लिस्ट बनानी होती है, तो वो चीज़ें ना एक अलग पेज बना के, तो वो जो बड़े बड़े काम होते हैं ना जो ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होते हैं उनको ना नोट डाउन कर लिया करें, ताकि जब अगला हफ्ता आता है जो कि आपने अपने कामों की लिस्ट बनाई हुई है आपको वो काम भूले ना। तो जब भूलेंगे नहीं, इस लिस्ट को आप देखते रहेंगे कि अच्छा जी ये ये काम मैंने हो गया, टिक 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 मारते रहें ताकि आपका जो है ना वो टाइम वेस्ट ना हो। इस तरह एक मिनट लगा आपको सोचने में और लिखने में, बल्कि अब जो भी याद आता है सेकंड लगा के लिख लें, तो आपके कभी भी कोई काम पेंडिंग नहीं रहेंगे।
Next is make your bed. I think ये बात मैंने आप लोगों को बहुत बार बताई है, क्योंकि मैं वन मिनट का डाल रही थी। जब आप सुबह डेली बेसिस पे अपने घर को समेट रहे होते हैं ना, बिलीव मी, आपको फिर अपना बेड समेटना ना ज़्यादा लंबा काम नहीं लगता। Hardly it will take a minute. सुबह आपने फ़ौरन फ़ौरन अपना बेड ठीक कर लिया, क्योंकि बेड जो होता है ना अप, आपका फोकल पॉइंट होता है हर कमरे का। आपका पूरा कमरा सिमटा हुआ होगा लेकिन बेड फैला हुआ होगा ना, तो आपका कमरा बहुत बुरा लगता है। अब आप कहेंगे कि मैं वापस क्यों रिपीट कर रही हूँ, क्योंकि बहुत सारे मेरे नए सब्सक्राइबर्स हैं, उन्होंने मेरी वो वीडियो नहीं देखी होगी, तो इसलिए मैं ये बता रही हूँ कि इसको भी अपने एक वन मिनट में कर लें। Seriously it will take hardly a minute. आपका बेड साफ हो गया, आपका ठीक हो गया। सुबह उठते ही ना ये काम ज़रूर कर लिया करें। हस्बैंड जैसे ही बेड से निकल गए, फ़ौरन फ़ौरन अपने बेड को ठीक कर लें, ताकि बाद में जब एंटर होना तो आपको बुरा ना फील हो रहा कि आपका कमरा जो है ना वो गंदा है। Tenth point rule is dusting for sixty seconds, यानी एक मिनट। बिलीव मी, घर में बहुत सारे ऐसे स्पॉट्स होते हैं जो कि आप अगर एक दफ़ा डस्टिंग करना शुरू करेंगे तो आपको घंटे दो लग जाएंगे और डस्टिंग पे इतना टाइम नहीं लगा सकते हम, ठीक है। तो मिट्टी जो है ना वो बाहर से आती है, क्योंकि आजकल मौसम जो है ना वो अम, सुबह के टाइम में खिड़कियां ज़रूर खोलती हूँ तो मेरे घर डस्ट आ जाती है। तो मैं क्या करती हूँ कि मैं वन मिनट जो है ना वो एक एक आध जगह को ज़रूर देती हूँ, जब भी फारिग होती हूँ, जब भी, तो मैं उस एक मिनट में जितनी भी उस जगह की डस्टिंग हो सकती है तो मैं कर लेती हूँ। तो उससे फ़ायदा मुझे क्या हो जाता है कि मुझे एक दफ़ा में एक एक घंटा पूरे पूरे कमरों की डस्टिंग नहीं करनी पड़ती। जल्दी जल्दी से जो जो चीज़ें होती हैं उनको मैं साफ़ कर लेती हूँ। और ड्रेसिंग टेबल पे अगर आप इस तरह की ट्रेज़ या इस तरह की जो कन्वीनियंस है ना, जैसे अब मैंने रखे हुए एक ट्रे में और एक ये मेरा केक स्टैंड है, इसके ऊपर मैंने अपने सारे के सारे जो है ना रखे हुए हैं परफ्यूम्स। उससे मुझे ये फ़ायदा ज़रूर हुआ है कि जब मैं डस्टिंग कर रही होती हूँ ना तो मुझे एक एक परफ्यूम हिलाना नहीं पड़ता, सिर्फ और सिर्फ मुझे इस ट्रे को आगे कर लेना पड़ता है और मेरा ड्रेसिंग टेबल साफ़ हो गया। बट ये रूल आप किसी भी जगह पे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, वन मिनट की dusting. Next point is very important, vacuuming. होता क्या है कि अगर सुबह हम बड़े एक्टिव मोड में होते हैं तो हम सफाई कर रहे होते हैं अपने घर की, जल्दी जल्दी साफ़ कर देते हैं, अपने पूरे घर को साफ़ कर देते हैं। बट ज़रूरी नहीं है कि आपका घर सुबह के बाद साफ़ होने के बाद रात तक गंदा नहीं होगा। और नेक्स्ट डे तक अगर आप जैसे आप देखें बच्चे चीज़ें गिरा देते हैं, यहाँ पर निमको गिर गई थी। अब अगर मैं ये वेट करूँ कि कल सुबह मैं एक्टिव मोड में होंगी तो मैं कर लूँगी, no, I will not wait for tomorrow. मैं वैक्यूम निकालूंगी, एक मिनट की यहाँ की वैक्यूमिंग है, सीरियसली इस पूरे स्पॉट की एक मिनट की वैक्यूमिंग है, मैं उसको फ़ौरन फ़ौरन साफ़ कर लूँगी। मेन रीज़न एक तो मुझे खुद अच्छा लगेगा, दूसरा ये कि पैरों में किसी के चुभेगा नहीं, तीसरा you never know आपके घर में कोई गेस्ट आ जाते हैं तो क्या आपके गेस्ट के आने से पहले जल्दी जल्दी से वैक्यूम कर रही होंगी या उनके अचानक कोई आ जाए आपके घर तो आपका घर वो कितना बुरा लगेगा, कितनी बुरी फीलिंग आएगी ना। सबसे पहले तो आपको बुरी फीलिंग आएगी, एम्बेरसमेंट होगी।
तो जो जगह, कोई भी जगह हो, चाहे वो आपका कमरा हो, चाहे वो कोई भी स्पॉट हो, आपको फील होता है कि यहाँ पर कोई चीज़ गिर गई है, फ़ौरन से पहले उसको वहीं पर साफ़ कर लिया करें। नेक्स्ट डे का बिल्कुल मत वेट किया करें। और इस तरह से क्या होता है कि जब आप एक मिनट की सफाई शुरू करते हैं ना, तो ज़्यादा कुछ ज़्यादा एरियाज़ भी कर लेते हैं, तो आपको नेक्स्ट डे का बर्डन इतना फिर नहीं होता कि सुबह के टाइम आपने ये सारे काम फिर नेक्स्ट डे सुबह भी करने। तो कोशिश करें कि वैक्यूम निकालें, it will hardly take a minute, और वो पूरी जगह जो है ना बिल्कुल नीट एंड क्लीन और बिल्कुल साफ शफाफ हो जाती है और आपको बहुत ज़्यादा जो है ना वो नेक्स्ट डे मेहनत नहीं करनी पड़ती और किसी के सामने एम्बेरस नहीं होना पड़ता। Next rule is dishes away. बर्तन धुल जाते हैं मेरे घर में, जैसे ही बर्तन धुल जाते हैं ना और मुझे फील होता है कि अच्छा ये सूखने लगे हैं ना, तो जो जो बर्तन मेरा सूखता जाता है, मैं किचन में जब काम कर रही होती हूँ ना, तो मैं उनको हाथ के हाथ उनके स्पॉट में रखना शुरू कर देती हूँ, ताकि मेरा जो किचन है ना वो क्लटर्ड लगे। हर चीज़ को ना, उसकी बर्तनों को स्पेशली किचन में उनको उनकी जगह पे रख दे करें, ताकि आपका किचन जो है ना मेसी ना लगे। Next rule is scan receipts and toss them. देखिए, ग्रॉसरी करो, कहीं पर भी जाओ, किसी भी शॉप पे जाओ ना, तो हमें रसीद मिलती है। और आ, होता क्या है कि हमारा bag with the passage of time ना वो एक बिन लगने लगता है, इतनी बहुत रिसिप्ट्स होती हैं। तो अब मैंने एक काम करना शुरू किया कि मैं विद इन अ मिनट उसकी एक पिक्चर, बिल्कुल मैं कहूँ एक सेकंड भी नहीं लगता इनकी पिक्चर्स लेने में, जैसे ही कोई भी रसीद होती है आपको लगता है कि अच्छा ये बहुत ज़रूरी है, महीने तक मुझे रखनी है, जैसे ये ग्रॉसरी की है और मुझे बाद में पता चलता जाए कि हाँ हाँ ये ये चीज़ें मैं लेकर आई थी, तो मैं उसकी तस्वीर ले लेती हूँ और उसको मैं फेंक देती हूँ, डिस्कार्ड कर देती हूँ, बिन में डाल देती हूँ। और वो जो रसीद है उसकी मैंने जो तस्वीर ली है उसका मैंने एक अलग फोल्डर बनाया हुआ है, उसमें सारी रसीदें लगती हूँ और by the end of the month मैं उनको डिलीट कर देती हूँ। Rule number 14 is tidy your couch after use. देखिए, काउच पे ये वीकेंड्स पे हो या नॉर्मल डेज हो, बच्चे होते हैं, फैलाते हैं कमरे, कुशन, ये वो। आजकल सर्दियां शुरू हो गई हैं तो हमने जो है वो मूंगफलियां भी <laughs> हम ले आए हैं। इसको फ़िलहाल मैंने इसी में रखा है क्योंकि मेरे पास इतने बड़े साइज़ का जो है वो कोई बॉक्स नहीं था। तो वो बच्चे खा रहे होते हैं लेकिन डस्टबिन साथ पड़ा होता है ताकि यहाँ वहाँ ना फैले। इसके अलावा कुशन्स फैल जाते हैं और जो छोटे छोटे से ब्लैंकेट्स मैंने अपने घर में रखे हुए वो यहाँ वहाँ जो होते हैं, क्योंकि सर्दी होती है आप अपने ऊपर ओढ़ लेते हो, थोड़ी बहुत सर्दी हो गई है तो वही होता है कि ओढ़ लेते हो। तो ये जब मेसी होता है ना, जब आपको फील होता है कि ओके जी now entertainment is over, like film देख ली, मूवी देख ली, कोई ड्रामा देख लिया, फ़ौरन जब वो जब रूम आपको फील होता है कि खाली हो गया है, चाहे वो दिन का टाइम हो, चाहे वो रात का टाइम हो, चाहे वो वीकेंड हो, आप फ़ौरन फ़ौरन जो है ना वो सारी चीज़ों को ना समेट लिया करें, उनको छोड़ मत दिया करें, एक मिनट भी नहीं लगता। बिलीव मी, इनमें से बहुत सारे ऐसे काम हैं जिनको मिनट भी नहीं लगता और वो एक मिनट से पहले जो है ना वो सारे चीज़ें जो है वो टाइडी हो जाती हैं। तो बेहतर है कि उसको फ़ौरन फ़ौरन आप टाइडी करें और फ़ौरन फ़ौरन चीज़ों को अपनी जगह पे रख दें। जगह पे रखने से होता है कि आपका कमरा उसी वक्त बहुत खूबसूरत लगता है, टाइडी, प्यारा, नीट एंड क्लीन, और आपको नेक्स्ट डे के लिए या बाद के लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट नहीं करनी पड़ती। सो ये रूल ज़रूर अपनाएं, अपने टाइडी कर दें रूम को फ़ौरन से भी पहले। Rule number 15 is have designated spot for everything. ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपके घर में हर चीज़ की जगह होनी चाहिए। बुक्स हैं, अगर आप बुक्स पढ़ने के शौकीन हैं, जैसे मैं बुक्स पढ़ती हूँ तो बुक्स यहाँ वहाँ पर होती हैं, जब भी मैं फ़ारिग होती हूँ आई रीड बुक्स। तो क्या है कि बुक्स यहाँ वहाँ मत छोड़ दिया करें, जैसे ही उठाएं फ़ौरन ले जाके उनको उनकी जगह पे रख दिया करें, ताकि बुक्स जो है ना वो फैली भी ना हो और आपका घर जो है ना बिल्कुल साफ़ सुथरा स्पॉटलेस हो। Next is open packages and break them down. हमारे घर में टी सी एस आते हैं, हमारे घर में बहुत सारे दराज से पार्सल्स आ रहे होते हैं, हर एक के घर की स्टोरी है। तो बॉक्सेस और उनके कार्टन बहुत जमा हो जाते हैं। फ़ौरन फ़ौरन जैसे ही आप देखें कि ये एक्स्ट्रा है, इसकी अब मुझे ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, उसको फ़ौरन से पहले जो है ना मैं इधर रख देती हूँ। मेरी जो हेल्पर है वो आके जब सारा कचरा लेकर जा रही होती है, ट्रैश बिन खाली कर लेती है, तो वो साथ में ले जाती है। तो कोशिश किया करें कि आप अपने ट्रैश बिन को फ़ौरन से भी पहले मीन साथ में उसके रख दिया करें, या आपके घर में जिसने भी लेकर जाने होते हैं उसको बता दिया करें कि वो जो है ना इसको ज़रूर ले जाए, इसको खाली कर दे, ताकि आपका जो ये जो कार्टन है ना ये ये इसकी बहुत गंद मचाते हैं। और believe me if you are living in an apartment तो आपको बिल्कुल भी फील नहीं होना चाहिए कि ये एक्स्ट्रा चीज़ें मैंने अपने घर में रखी हैं। तो एक्स्ट्रा चीज़ों को कभी अपने घर में मत रखिए। Last but not least is chargers on spot. हम फ़ोन वगैरह चार्ज करते हैं या कोई भी ऐसी चीज़ जो कि चार्जर से चार्ज होती है, तो उसको जब वो हो जाती है, आपका काम हो गया, तो उन चार्जर्स को यहाँ वहाँ टेबल के ऊपर मत छोड़ दिया करें, उनको उनकी एक स्पॉट बनाएं, बंद करें। मेरा ये चार्जर्स का जो है ना मैंने एक स्टेशन बनाया हुआ है, इसके अंदर जो है वो मैं रख देती हूँ अपने चार्जर को, और मुझे पता होता है कि मेरा चार्जर इसके अंदर ही पड़ा हुआ है। बाद में मुझे ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ती कि मैंने चार्जर किधर उठा के रख दिया है। स्पॉट बनाएं, उनको दराज में डाल दें, कोई भी एक स्पॉट बनाएं जहाँ पर आपने उनको रखना है। सो खैर ये जो सारे मैंने आप लोगों के साथ 17 जो है वो पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट थे जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। ये ऐसे रूल्स हैं वन मिनट के जो अगर आप अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करेंगी ना, आप बिलीव मी आपकी ज़िंदगी बहुत आसान हो जाएगी। आपका घर बिल्कुल नीट एंड टाइडी लगेगा, आपके टेबल साफ़ सुथरे लगेंगे, आपका घर साफ़ सुथरा लगेगा। अगर एट द स्पॉट आपके घर में कोई आ भी जाता है ना तो आपको एम्बेरसमेंट नहीं होगी, क्योंकि ऐसा होता है जब घर फैला होता है या सुबह हम जल्दी साफ़ कर लेते हैं और उसके बाद समझते हैं कि जी अब रात तक साफ़ रहेगा, ऐसा होता नहीं है।
फ़ौरन फ़ौरन आप इस तरह एक एक मिनट में जब सफाई कर लेंगे तो आपको बिल्कुल भी नीड नहीं होगी बहुत डीप क्लीनिंग करने की एवरी डे, और अगर कोई आ जाता है तो आपको एम्बेरसमेंट भी नहीं होगी। सो खैर ये था मेरा आज का बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का vlog. उम्मीद है आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए with your friends and family. And see you इंशाअल्लाह ताला in my next vlog. Till then take care and अल्लाह हाफ़िज़।